नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Ajay Choudhary, आज आपके सामने फिर से एक नए वीडियो के साथ। और देखिए, आज हम बात करने वाले हैं rpsc का जो first Grade का एग्ज़ाम है, उस first Grade के एग्ज़ाम का gk के फर्स्ट पेपर के syllabus के बारे में। देखिए, आज का वीडियो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। एक प्रकार से ये आपके पूरे syllabus का Analysis है, इसलिए आप इस पूरे वीडियो को ध्यान से देखें और कुछ महत्वपूर्ण चीज़ों के बारे में हम बात करेंगे, कुछ books के बारे में बात करेंगे। देखिए, आपका जो first Grade का पेपर होगा gk वाला, इसमें 75 क्वेश्चन होंगे और हर क्वेश्चन दो नंबर का होगा, यानी डेढ़ सौ नंबर का आपका पेपर है। और इस डेढ़ सौ नंबर के पेपर में डेढ़ घंटे का आपको समय मिलेगा। तो उसके अतिरिक्त हम बात करते हैं, देखिए <clears throat> सबसे पहला है history of Rajasthan and Indian history with special. तो ये देखिए, ये वाला जो टॉपिक है इसमें आपको इंडियन हिस्ट्री के बारे में, भारत के स्वतंत्रता संग्राम के बारे में और राजस्थान के इतिहास के बारे में ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। और इसके लगभग आपके लगभग नहीं फिक्स है, ये पंद्रह क्वेश्चन आएंगे और ये सारे टॉपिक मैं आपको यहाँ पे पढ़ाऊँगा। तो मेरे साथ साथ इनकी स्टडी करते जाइएगा आप। इसके अतिरिक्त दूसरा जो आपका इसमें पॉइंट है वो है रीजनिंग का और मैथमेटिक्स, जो कि टेंथ क्लास के लेवल की होगी। इसके अतिरिक्त हिंदी और इंग्लिश, इनके बीस क्वेश्चन आएंगे। और इन बीस क्वेश्चनों में से जैसे हिंदी और इंग्लिश हैं तो इनके जो भी महत्वपूर्ण बिंदु हैं, जो भी महत्वपूर्ण टॉपिक हैं या जो आपको समझने में समस्या हो, वो सब मैं आपके सामने रखूँगा। इसके अलावा करंट अफेयर्स, बहुत बड़ा रोल है करंट अफेयर का। आप जानते हैं सेकंड ग्रेड का जो फर्स्ट पेपर हुआ था उसमें अपने वीडियोस में से काफ़ी क्वेश्चन आए थे। ग्यारह क्वेश्चन के जो करंट के आए थे फर्स्ट पेपर में, उसमें से लगभग सात आठ क्वेश्चन पाँच छः वीडियोस में से ही आ गए थे। तो करंट अफेयर जो है ये मैं आपको सारा पढ़ाऊँगा, तो इसकी करंट अफेयर की टेंशन आप बिल्कुल ना लें। करंट अफेयर आप मेरे वीडियो से तैयार कीजिएगा। जो पत्र पत्रिकाएं आप मंथली पढ़ते हैं वो भी साथ में पढ़ते जाइए। इसके बाद में फोर्थ पॉइंट है जनरल साइंस का, संविधान और ज्योग्राफी ऑफ राजस्थान। देखिए, जनरल साइंस जो है माय फेवरेट टॉपिक, साइंस के सारे टॉपिक मैं आपको पढ़ाऊंगा। भारतीय संविधान के बारे में, जो इंडियन पॉलिटी है उसके बारे में पढ़ाऊंगा, और ज्योग्राफी ऑफ राजस्थान, ये सारे टॉपिक आपको मैं क्लियर करवाऊंगा। इसके पंद्रह क्वेश्चन आएंगे। और उसके बाद में है एजुकेशनल मैनेजमेंट, और ये वाला जो टॉपिक है राइट टू एजुकेशन वाला, ये ये सारे टॉपिक भी मैं आपको धीरे धीरे पूरे करवाऊंगा।
तो देखिए 80 परसेंट सेवेंटी से 80 परसेंट syllabus जो है वो आपका मैं वीडियो के माध्यम से आपको पूरा करवा दूंगा। बस बात इतनी सी है कि मेरे कहे अकॉर्डिंग आपको मेरे साथ साथ चलना है और मेरे साथ साथ आपको मेरे वीडियोज़ के नोट्स बनाते हुए चलना है। मैं वीडियोज़ बनाऊंगा तो आपको उन वीडियोज़ को अच्छे से बार बार देख के और उनको अपनी कॉपी के अंदर नोट डाउन करना है और इसका बेनिफिट देखिए आपको ही है और मेरा काम सिर्फ बताना है। आप कितना फॉलो करते हैं, कितना उस चीज़ को मानते हैं, ये सब कुछ आप पर डिपेंड करता है, आपकी श्रद्धा पर डिपेंड करता है, आपकी मेहनत पर निर्भर करता है। तो ये एक बड़ी बड़ी चीज़ थी जो कि मैंने आपके सामने रखी। और इसके अलावा देखिए इसका जो syllabus है वो डिटेल में हम देखते हैं अभी। ये देखिए general awareness and general studies का जो है, इसमें history of Rajasthan, Indian history, तो ये वाला जो टॉपिक है इसमें सारी आर्ट साइंस और लिटरेचर है, मौर्य और गुप्त पीरियड का, और ब्रिटिश पीरियड के टाइम का है, फ्रीडम स्ट्रगल का समय का है, सारे जितने भी थिंकर हैं और जितने भी स्वतंत्रता सेनानी हैं उन सब के बारे में हम पढ़ेंगे। जैसे देखिएगा लाल बाल पाल है, सुभाष चंद्र बोस और दयानंद सरस्वती, विवेकानंद, धार्मिक सामाजिक सुधार आंदोलन हुआ था इसके बारे में, महात्मा गांधी के बारे में है, नेशनल मूवमेंट, उनके बारे में हम पढ़ेंगे। फिर फ्रीडम स्ट्रगल में जो राजस्थान से संबंधित है वो सारी चीज़ें हमें पढ़नी है, राजस्थान भी पूरा है इसमें। इसके अलावा भक्ति जो आंदोलन है सांस्कृतिक वाला, वो चीज़ें भी हम सब पढ़ेंगे। महाराणा प्रताप का मुगलों के साथ जो संघर्ष है वो भी हम पढ़ेंगे। एक एक टॉपिक को हम धीरे धीरे पढ़ते जाएंगे। तो इसके लिए जो बुक है वो आपके पास उपलब्ध होगी, क्योंकि अब तक आपने gk इतना पढ़ा है और एक सामान्य से भी आप कोई सी भी गाइड खरीद सकते हैं मार्केट से इस चीज़ के लिए। इसके अलावा देखिए दूसरा रीजनिंग का टॉपिक है, इसके लिए आर एस अग्रवाल की बुक आती है, वो भी आप देख सकते हैं, बहुत अच्छी किताब है। इसके अलावा आपके पास रीजनिंग की कोई सी भी आसान किताब हो, मार्केट में बहुत उपलब्ध है, आप कोई सी भी ले लीजिए जो आपको ईजी लगती हो, उसी को आप बार बार पढ़ें। और उसके बाद में मैथ के बारे में, तो मैथ के बारे में भी आर एस अग्रवाल की बहुत अच्छी बुक आती है, आप उसको देख सकते हैं। साथ ही नेट पर, यूट्यूब पर और भी बहुत से चैनल हैं जो मैथ और रीजनिंग के लिए Ssc वगैरह की जो भी तैयारी करवाते हैं, तो मैथ रीजनिंग में आपको वहाँ से बहुत हेल्प मिलेगी, आप यूट्यूब पे उनको सर्च कर सकते हैं। इसके अतिरिक्त जो लैंग्वेज वाला पॉइंट है, इसमें हिंदी इंग्लिश के बारे में, तो ये संधि संधि विच्छेद क्या होता है, उपसर्ग प्रत्यय वगैरह हैं।
ये सकर्मक और अकर्मक क्रिया क्या होती है, ये सारी चीज़ें मैं आपको समझाऊँगा और इतने अच्छे से समझाऊँगा कि आप दोबारा हिंदी की वो कभी गलतियाँ नहीं करेंगे इन टॉपिक से रिलेटेड। बाकी विलोम शब्द वगैरह हैं, अनेकार्थक शब्द हैं, तो इनके मॉडल पेपर आपको दूंगा मैं। और ये सिर्फ याद करने की चीज़ें, इनमें समझाने वाला कुछ नहीं होता है। विलोम शब्द क्या होते हैं, अनेकार्थक शब्द होते हैं। जनरल इंग्लिश, इंग्लिश से रिलेटेड जो भी महत्वपूर्ण टॉपिक हैं, जैसे डायरेक्ट इनडायरेक्ट है, एक्टिव पैसिव है, टेंस है, आर्टिकल है, प्रीपोजिशन है, इनसे संबंधित जो भी नियम वगैरह हैं वो सब आपके सामने मैं रखूँगा। तो आपका एग्ज़ाम तो क्लियर करवा दूंगा, ये मेरी गारंटी है। जो भी मेन मेन चीज़ें हैं इनसे संबंधित वो सब आपको पढ़ाऊंगा मैं। करंट अफेयर, इसमें बारहवीं पंचवर्षीय योजना है, जनसंख्या के बारे में, इकोनॉमिक प्लानिंग इन इंडिया, इसके अलावा जो भी महत्वपूर्ण स्थान वगैरह हैं, महत्वपूर्ण व्यक्ति हैं, नेशनल और इंटरनेशनल अवार्ड वगैरह हैं, सब टॉपिक आपको मैं कराऊंगा। करंट से संबंधित जितने भी टॉपिक हैं ये सब मैं आपको पढ़ाऊंगा ये। इसके अलावा जनरल साइंस, जनरल साइंस पूरी आपको मैं मेरे वीडियोस के माध्यम से कंप्लीट कराऊंगा। हर कंपटीशन एग्जाम में है ये, तो आपको कोई चिंता करने की आवश्यकता नहीं है कि साइंस समझ में नहीं आती। इंडियन पॉलिटी, इंडियन पॉलिटी में वही संविधान वगैरह है और मंत्रिमंडल होता है, इसके अलावा ब्यूरोक्रेसी है और पॉलिटिकल पार्टीज़, इनके बारे में, सुप्रीम कोर्ट, इसके बारे में ये सब टॉपिक आपको कराऊंगा। ज्योग्राफी ऑफ राजस्थान, ये सारी आपको पढ़ाऊंगा मैं, कुछ वीडियो पहले मैंने अपलोड भी किए हैं। और एजुकेशनल मैनेजमेंट, तो ये वाला जो टॉपिक है राइट टू एजुकेशन का, इसके भी सारे टॉपिक मैं आपको कंप्लीट कराऊंगा, धीरे धीरे कराऊंगा, हर चीज़ पूरी कराऊंगा आपको, और आपको हर वीडियो को नोट डाउन करते जाना है। इसके लिए आप फर्स्ट पेपर के लिए कोई सी भी गाइड है वो मार्केट से खरीद सकते हैं। और ये जो syllabus है ये बहुत कॉमन है, मेरे विचार से ये syllabus अब तक आपके पास में होना भी चाहिए। जो इनके टॉपिक हैं उसकी गाइड व या books जो भी हो आपके पास उपलब्ध, मेरे विचार से आपके पास होनी चाहिए, क्योंकि ऐसा नहीं है कि आप पहली बार ये चीज़ें पढ़ेंगे और अगर किसी टॉपिक के नहीं है तो मार्केट से आप कोई भी उसके लिए गाइड खरीद सकते हैं। इसके अलावा जो भी बेसिक books हैं वो नाइन्थ टेंथ, नाइन टेंथ और इलेवन ट्वेल्थ, इनकी हिस्ट्री से रिलेटेड, जियोग्राफी से रिलेटेड जो किताबें हैं, संविधान से रिलेटेड, राजस्थान बोर्ड की, चाहे प्राचीन ले या नहीं ले कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, उससे आप अपने gk को और स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। और इसके साथ ही एक गाइड आप ज़रूर खरीदें। तो इस वीडियो में इतना ही, और बहुत अच्छी तैयारी करवाऊंगा। ज़्यादा से ज़्यादा अपने साथियों को जोड़ें, आप लगातार हमारे चैनल से जुड़े रहें, वीडियो को SUBSCRIBE करें, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, और नए वीडियो में मिलेंगे नई चीज़ के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।